Ten days thick and black hair care series का आज है डे फोर। डे फोर में बहुत ही कमाल की रेमेडीज मैं लेके आई हूँ आप लोगों के लिए। बहुत ही बेसिक चीज़ें हैं जिसे सब लोग यूज़ करता है, लेकिन अगर आप इस तरीके से और इस रेमेडी को यूज़ करते हैं तो जो फ़ायदे हैं हंड्रेड परसेंट आपको मिलेंगे और आप इसका रिजल्ट बहुत ही जल्दी देखेंगे। क्योंकि देखिए, बहुत सारी चीज़ें हम लोगों के आसपास होती हैं, कुछ चीज़ें अच्छी होती हैं, कुछ चीज़ें अच्छी नहीं होती हैं। जो चीज़ें अच्छी नहीं हैं हम लोग यूज़ कर रहे हैं सिर्फ इसलिए क्योंकि हमारे पास टाइम नहीं है, तो वो हमारे बालों को बहुत ही ज़्यादा डैमेज करने का काम करती है। मैं बात कर रही हूँ केमिकल शैम्पू, कंडीशनर, ऑयल। हाँ, केमिकल वाले ऑयल्स भी आते हैं। स्पेशली मार्केट में जो ऑयल्स आते हैं स्पेशली बालों के लिए, वो हमारे बालों के लिए बिल्कुल भी अच्छे नहीं होते। सच बताऊं मैं, जो कुकिंग ऑयल होता है वही सबसे अच्छा ऑयल होता है। लेकिन आज की वीडियो बहुत ही डिफरेंट है। आज मैं आप लोगों के साथ ऐसी रेमेडी लेके आई हूँ जो आपके बालों को नेचुरली काला भी बनाएगा, बालों को रिग्रो भी करेगा। अगर आप कंसिस्टेंटली इन रेमेडीज़ का यूज़ करते हैं तो फिर देखिए आपके बाल बहुत जल्दी ट्रांसफॉर्म हो जाएंगे। पेशेंस रखिएगा क्योंकि इन सारी चीज़ों में टाइम लगता है। बहुत जल्दी का मतलब ये नहीं है कि दो महीना तीन महीना। अगर मैं अपनी बात करूं तो मुझे रिजल्ट दिखना शुरू हुआ था दो साल के बाद ही विजिबल रिजल्ट दिखना शुरू हुआ था। विजिबल रिजल्ट दिखना शुरू हो गया था कि हाँ, मतलब क्लियरली मैं बोल सकती हूँ कि मेरे बाल घने हो गए हैं और काले हो गए हैं, वापस से काले हो गए हैं, जो सफ़ेद थे वो भी काले हो गए हैं। तो इस प्रोसेस में टाइम लगता है। मैं आप लोगों के साथ हमेशा ये बात बोलती हूँ, तो मैं कभी आप लोगों को ये झूठा दिलासा नहीं दिलाती हूँ। और आप में से बहुत सारे लोग बोलते भी हैं कि दो महीने यूज़ किया रिजल्ट नहीं मिला। दो महीने में रिजल्ट नहीं मिलेगा। मैं आप लोगों के साथ एक ऐसा ऑयल शेयर करूंगी जो आपके बालों को रिग्रो भी करेगा, काला भी बनाएगा, क्योंकि ये जो ऑयल है ये आपके हेयर फॉलिकल में मेलानिन के प्रोडक्शन को इंक्रीज भी करता है। एक बहुत ही अच्छा सा हेयर मास्क मैं शेयर करूंगी। ये जो आप हेयर मास्क देख रहे हैं ये आपके बालों को भी काला बनाता है और आपके बालों को रिग्रो भी करता है। नमस्कार, मेरा नाम है गरिमा और स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पे। मैं इस तरीके की बहुत सारी हेयर केयर, स्किन केयर और हेल्दी हेल्दी डाइट से रिलेटेड वीडियो शेयर करती हूँ जो आपके बहुत काम की होती हैं। इस तरीके की रेमेडी देखने में अगर आपको बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट है तो मैं आपको हाईली रिकमेंड करूंगी कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ बेल आइकन को प्रेस करिएगा ताकि आपसे मेरी कोई भी वीडियो मिस ना हो जाए। बिना किसी देरी के वीडियो शुरू कर लेते हैं।
सबसे पहले हम लोग प्रिपेयर करेंगे ऑयल, और ये जो ऑयल है बहुत ही कमाल का है। जैसे कि आप लोगों को पता होगा कि मुझे इन्फ्यूज्ड ऑयल बहुत पसंद है, लेकिन डिफरेंट डिफरेंट इंग्रेडिएंट के साथ। तो आज भी जो ऑयल हम लोग प्रिपेयर करने वाले हैं इसमें भी बिल्कुल अलग इंग्रेडिएंट का इस्तेमाल होगा। इसमें कुछ सीड्स का मैं इस्तेमाल करने वाली हूँ। जो पहली सीड है वो है फेनुग्रीक सीड। आपको पता है फेनुग्रीक सीड ईजिली अवेलेबल होती है, ये तो आपको पता ही होगा, लेकिन क्या आपको ये पता है कि ये हमारे बालों के लिए कितनी अच्छी होती है? इसके अंदर एंटीबैक्टीरियल, एंटी फंगल प्रॉपर्टी पाई जाती है जो कि डैंड्रफ को ख़त्म करता है। प्रोटीन का ये बहुत अच्छा सोर्स है और आपको तो पता ही होगा कि हमारे बाल एक प्रोटीन ही है, तो ये हमारे बालों को ग्रो भी करता है, रिग्रो भी करता है। साथ ही साथ फेनुग्रीक सीड के अंदर बहुत सारा निकोटिनिक एसिड होता है जो हेयर ग्रोथ में सपोर्ट करता है। जो दूसरा इंग्रेडिएंट है ये तो आपके बालों के लिए वरदान स्वरूप है और ये है कलौंजी सीड। कलौंजी सीड के तो इतने सारे फायदे हैं कि मैं आपको क्या ही बताऊं, लेकिन फ़ायदे के बारे में ज़रूर बताऊंगी। इसके अंदर एंटी हिस्टामाइंस पाई जाती हैं जो कि बालों को रिग्रो करने का काम करती हैं। इसके अंदर बहुत सारा anti fungal, anti bacterial property पाया जाता है जो कि डैंड्रफ को ख़त्म करता है। एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टी होती है इसके अंदर, तो ये हमारे हेयर फॉलिकल में होने वाले इन्फ्लेमेशन को ख़त्म करेगा, जिससे कि हमारे बाल झड़ेंगे कम। साथ ही साथ ये हमारे हेयर फॉलिकल में मेलानिन के प्रोडक्शन को इंक्रीज करता है, जिससे कि बाल नेचुरली काले होते हैं। जो दूसरी सीड है आप देख रहे हैं, ये कलौंजी सीड से थोड़ी सी सफ़ेद है, फेयर वर्जन है कलौंजी सीड का। और ये है ब्लैक सीसमी सीड, काली वाली जो तिल होती है उसको इस्तेमाल करना है। काली वाली तिल भी आपके बालों को काला बनाने का काम करती है, आपके बालों को डीपली नरिश करती है, हेयर ग्रोथ में भी सपोर्ट करती है, premature hair greying को ट्रीट करने का भी काम करती है। नेक्स्ट इंग्रेडिएंट है एक चम्मच के बराबर ब्लैक पेपर यानी काली मिर्च। ये आपके स्कैल्प में ब्लड सर्कुलेशन बूस्ट करता है, जिससे कि हेयर ग्रोथ प्रमोट होता है। ये भी premature hair greying को ट्रीट करने का काम करता है, क्योंकि इसके अंदर एक यूनिक तरीके का एंटीऑक्सीडेंट पाया जाता है जो हेयर फॉलिकल में होने वाले ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस को ख़त्म करता है। इन सारी चीज़ों को हमें ग्राइंडर में डालना है, पीस लीजिए अच्छे से, इस तरीके का पाउडर बनके तैयार हो जाएगा। अब आपको लेना है ऑयल और इस ऑयल में ये जो हमने पाउडर तैयार किया है इसको डाल के 20 दिन के लिए धूप में या छांव में कहीं भी इसको इन्फ्यूज होने के लिए छोड़ दीजिए। क्या आपको पता है कि ऑयल आपको अपने बालों की पोरोसिटी के हिसाब से चूज करना चाहिए? अब बहुत सारे लोगों के दिमाग में ये बात आ रही होगी कि पोरोसिटी क्या होती है। तो देखिए, आपके बालों में मॉइस्चर को एब्जॉर्ब करने की क्या कैपेसिटी है, कैसे मॉइस्चर को एब्जॉर्ब करता है, उसी को बोलते हैं पोरोसिटी। जनरली तीन टाइप की पोरोसिटी होती है, high, low, medium. High porosity में जो बालों के क्यूटिकल्स होते हैं वो बहुत ज़्यादा ओपन होते हैं, उनमें बहुत ज़्यादा गैप होता है, जिसकी वजह से मॉइस्चर बहुत जल्दी एब्जॉर्ब हो जाता है, मतलब बालों के अंदर चला जाता है, उतनी ही जल्दी बाहर भी आ जाता है, मतलब बाल जनरली ड्राई रहते हैं, रफ रहते हैं। अब बारी आती है लो पोरोसिटी की। जो लो पोरोसिटी के बाल होते हैं उनमें बालों के क्यूटिकल्स एकदम क्लोज होते हैं, उनमें गैप ही नहीं होता है, तो जल्दी बालों के अंदर कोई मॉइस्चर एब्जॉर्ब नहीं होता, ना ही जल्दी बाहर निकलता है। अब देखिए, अगर आपके बाल हाई पोरोसिटी के हैं तो आपके लिए बेस्ट होगा castor oil, almond oil, argan oil. अगर आपके बाल लो पोरोसिटी के हैं तो कोकोनट ऑयल और ऑलिव ऑयल बेस्ट होगा आपके लिए, क्योंकि जो हल्के ऑयल होते हैं, पतले ऑयल होते हैं, लाइट वेट वाले ऑयल होते हैं, वो आसानी से लो पोरोसिटी के बालों में पेनिट्रेट कर जाते हैं। हाई पोरोसिटी के बालों में थोड़ा सा थिक ऑयल चाहिए ताकि जो क्यूटिकल्स हैं वो आराम से सील हो जाएं, जल्दी मॉइस्चर बाहर ना आए। अब देखिए, 20 दिन के बाद जब ये ऑयल अच्छे से इन्फ्यूज हो जाता है तो डबल बॉइलिंग मेथड की हेल्प से, जैसे मैंने आप लोगों को दिखाया, उसको गुनगुना गर्म कर लीजिए, फिर अपने बालों में इसको अच्छे से लगाइए। 20 दिन इन्फ्यूज होने के बाद ये जो ऑयल है इसके अंदर बहुत सारे गुण आ गए हैं, बहुत सारी प्रॉपर्टीज आ गई हैं जो इंग्रेडिएंट हम लोगों ने इसमें डाला है उनकी।
अब ये ऑयल बहुत ज़्यादा इफेक्टिव हो गया है, नॉर्मल ऑयल से 10 गुना 20 गुना ज़्यादा इफेक्टिव हो गया है। इसको लगाने से आपके बाल जल्दी से रिग्रो भी करेंगे, काले भी होंगे। देखिए, पहले इस ऑयल को अच्छे से पूरे स्कैल्प में लगाइए। गुनगुना ऑयल होना चाहिए, डबल बॉइलिंग मेथड से गर्म कर लीजिएगा, ठीक है। अब जब आप गुनगुना गर्म तेल अपने स्कैल्प में लगाते हैं तो उससे क्या होता है कि ब्लड फ्लो बूस्ट होता है, जिससे कि बाल रिग्रो भी करते हैं, जल्दी से ग्रो भी करते हैं। साथ ही साथ ये डायरेक्टली आपके हेयर फॉलिकल में बहुत आराम से पेनिट्रेट कर जाता है, जिससे कि आपके हेयर फॉलिकल नरिश होते हैं, बाल नेचुरली काले भी होते हैं। बालों की लेंथ में भी इसे लगाना है ताकि आपके बालों का जो क्यूटिकल डैमेज हुआ है वो रिपेयर हो जाए, साथ ही साथ जो क्यूटिकल बहुत ज़्यादा ओपन है वो थोड़ा सा सील हो जाए और बाल बहुत अच्छे से मॉइस्चराइज हो पाए। अब हम लोग प्रिपेयर करने वाले हैं एक बहुत ही अच्छा सा हेयर मास्क, और इस हेयर मास्क को बनाने के लिए हमें लोहे की कढ़ाई चाहिए। लोहे का बर्तन आप ले सकते हैं कोई भी। अब देखिए, लोहे का बर्तन ही क्यों? क्योंकि इसके अंदर बहुत सारा आयरन पाया जाता है। ये जो हेयर मास्क इसमें आप बनाएंगे वो आयरन फोर्टिफाइड हो जाएगा, आपके हेयर फॉलिकल को एक्स्ट्रा आयरन मिलेगा। अब आपको दो चम्मच के बराबर जटामांसी पाउडर लेना है। जटामांसी हमारे बालों के लिए कमाल की हर्ब होती है। ये हमारे बालों को रिग्रो भी करती है, नेचुरली काला भी बनाती है, premature hair greying को ट्रीट करने में बहुत अच्छी होती है। साथ ही साथ आपको पता है जटामांसी आपके हेयर फॉलिकल के साइज को भी इंक्रीज कर देती है, जिससे कि उसमें से थिक बाल आते हैं। बेसिकली ये बालों की थिकनेस को इंक्रीज करने का भी काम करती है। इतनी ज़्यादा पावरफुल होती है। इसकी फ्रेगरेंस भी बहुत कमाल की होती है, जो आपके स्कैल्प को सूद करने का काम करती है। तो आपको दो तीन चम्मच के बराबर जटामांसी पाउडर ज़रूर लेना है। जटामांसी, भृंगराज, ये सारी हर्ब्स ना हमारे बालों के लिए बहुत अच्छी होती हैं। अगर अभी तक आपने नहीं खरीदा है तो खरीद लीजिए, आपके बालों के लिए बहुत अच्छी होती है। इसका अगर आप इस्तेमाल करेंगे ना, बालों से रिलेटेड बहुत ही कम समस्या होगी। जो नेक्स्ट इंग्रेडिएंट मैंने इस्तेमाल किया वो था गुड़हल का पत्ती। गुड़हल का फूल नहीं, गुड़हल की पत्ती का इस्तेमाल किया है मैंने। गुड़हल की पत्ती में एक यूनिक तरीके का अमीनो एसिड होता है जो हमारे बालों को रिग्रो करने का काम करता है, साथ ही बालों को काला बनाने का भी काम करता है। जो नेक्स्ट इंग्रेडिएंट है वो है नीम पाउडर। दो चम्मच के बराबर नीम पाउडर का इस्तेमाल कर लीजिए। गाँव में आपने अक्सर देखा होगा सबके घर नीम का पेड़ होता है, क्योंकि नीम बहुत ज़्यादा फायदेमंद है। नीम की पत्तियाँ बहुत अच्छी होती हैं हमारे बालों के लिए, स्किन के लिए, और अगर आप इसको चावल में डाल देंगे तो उसमें कीड़े नहीं पड़ते हैं। साथ ही साथ नीम की दातुन भी लोग यूज़ करते हैं, उससे भी बहुत ज़्यादा फायदा मिलता है लोगों को। नीम की जो फली होती है वो नीम ऑयल बनाने में यूज़ होती है और नीम ऑयल भी हमारे बालों के लिए बहुत अच्छा होता है। तो अगर आप चाहते हैं कि आपकी स्कैल्प में डैंड्रफ ना हो, premature hair greying की समस्या आपको ना हो, हेयर लॉस ना हो, तो नीम की पत्ती का इस्तेमाल ज़रूर करिएगा दो चम्मच के बराबर। अब जो नेक्स्ट इंग्रेडिएंट है ये भी एक आयुर्वेदिक हर्ब है जो हमारे बालों के लिए बहुत ही कमाल की होती है और ये है ब्राह्मी। ब्राह्मी की अगर मैं बात करूं तो ब्राह्मी आपके स्प्लिट एंड की समस्या को ख़त्म करती है, premature hair greying को ट्रीट करती है, आपके बालों को डीपली नरिश करती है, रिपेयर करती है, साथ ही बालों को रिग्रो करने में भी बहुत ही कमाल की होती है। नेक्स्ट इंग्रेडिएंट है कलौंजी सीड। तीन चार चम्मच के बराबर कलौंजी सीड का इस्तेमाल कर लीजिए। कलौंजी सीड आपके बालों को काला बनाने में बहुत ही कमाल की होती है। बेसिकली यहाँ पे जो जो इंग्रेडिएंट इस्तेमाल हुए हैं सारे ही इंग्रेडिएंट का आप इस्तेमाल करिएगा, ठीक है।
बहुत सारे लोग बोलते हैं कि आप ज़्यादा इंग्रेडिएंट का इस्तेमाल करती हैं, क्योंकि देखिए जब मैं ज़्यादा इंग्रेडिएंट को एक साथ कंबाइन करके इस्तेमाल करती हूँ तो उसके जो फ़ायदे होते हैं वो अलग लेवल के होते हैं। आप ये चाहें कि सिर्फ मेथी का इस्तेमाल करके हम अपने बालों को काला कर लें तो ये पॉसिबल नहीं है, इसीलिए आपको कुछ आयुर्वेदिक हर्ब्स का इस्तेमाल ज़रूर करना होगा अगर आप अपने बालों को सच में काला बनाना चाहते हैं तो। अब देखिए जो नेक्स्ट इंग्रेडिएंट है ये है शिकाकाई। शिकाकाई बिल्कुल भी ऑप्शनल है, इसको मैं शैम्पू की तरह भी इस्तेमाल करने वाली हूँ, इसीलिए मैंने यहाँ पे शिकाकाई का भी इस्तेमाल किया। शिकाकाई नेचुरल शैम्पू की तरह भी काम करती है और एक्सफोलिएटर की तरह भी काम करती है। यह आपकी स्कैल्प को बहुत ही अच्छे से एक्सफोलिएट करती है, जिससे कि जो भी एक्यूमुलेशन होता है ऑयल का और गंदगी का सारा निकल जाता है। आपकी स्कैल्प से इवन डैंड्रफ को ख़त्म करने में भी शिकाकाई बहुत ही पावरफुल होती है, क्योंकि इसके अंदर एंटी फंगल, एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टी भी पाई जाती है। साथ ही साथ शिकाकाई premature hair greying को ट्रीट करने में, बालों को नेचुरली काला बनाने में बहुत ही कमाल की होती है। अब देखिए इन सारी चीज़ों को हमें भिगो देना है पानी में और इसे रात भर ढक के छोड़ देना है। रात भर में क्या होगा कि जो इंग्रेडिएंट्स हैं एक्टिवेट होंगे, साथ ही साथ इस हेयर मास्क के अंदर बहुत सारा आयरन कंटेंट आ जाएगा और अगर हमारे हेयर फॉलिकल को एक्स्ट्रा आयरन मिलता है तो उससे हमारे हेयर फॉलिकल मजबूत होते हैं, जिससे कि बाल झड़ते भी कम हैं, साथ ही साथ नेचुरली बाल काले भी होते हैं। नेक्स्ट मॉर्निंग आप देख सकते हैं ये जो इंग्रेडिएंट्स हैं वो अच्छे से भींग चुके हैं, एक्टिवेट हो चुके हैं, बहुत सारा पानी इन इंग्रेडिएंट्स के द्वारा एब्जॉर्ब भी हो चुका है। आप देख सकते हैं पानी कम हो गया है। आपको अच्छा खासा पानी डालना है क्योंकि जो इंग्रेडिएंट्स है ना वो भींग के दो गुने हो जाते हैं, इसीलिए इनको प्रॉपर और सफिशिएंट पानी चाहिए होता है। अभी आपको क्या करना है, इन सारे इंग्रेडिएंट को ग्राइंडर में डालना है और अच्छे से ग्राइंड करके एकदम बारीक सा पेस्ट बनाना है। इसको मैंने ग्राइंडर में डाल दिया है। आप देख सकते हैं मेरे विंडो पे ना हमेशा दो पिजन बैठे रहते हैं और ये जो है ये मेरे पालतू पिजन हो चुके हैं क्योंकि मैं हमेशा इन लोगों को दाना पानी देती हूँ तो ये लोग यहाँ से हिलते नहीं हैं। अभी आप देख सकते हैं मैंने इसको अच्छे से ग्राइंड कर लिया है, बारीक सा पेस्ट हमारा बनके तैयार हो गया है। अब इसे मसलिन क्लॉथ की हेल्प से अच्छे से स्ट्रेन कर लेना है। स्ट्रेन करते करते जो मेरा सफ़ेद रंग का मसलिन क्लॉथ था वो पूरा ब्लैक हो गया है। अब देख सकते हैं आप कि मसलिन क्लॉथ ब्लैक हो जा रहा है इसका इस्तेमाल करने से, तो आपके बाल भी काले हो जाएंगे। देखिए इसको स्ट्रेन करना मसलिन क्लॉथ की हेल्प से इसलिए ज़रूरी है ताकि जो भी चंक्स हैं, रेजिड्यू हैं, निकल जाएं, आपके बालों में फंसे ना, क्योंकि जब बहुत सारे चंक्स और रेजिड्यू आपके बालों में फंस जाते हैं ना तो बहुत इरिटेटिंग हो जाता है, फिर नेक्स्ट टाइम से आपको हेयर मास्क लगाने का मन ही नहीं करेगा। इसीलिए मसलिन क्लॉथ की हेल्प से इसको अच्छे से स्ट्रेन कर लीजिए। आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छा सा जेल जैसी कंसिस्टेंसी हमें मिल गई है और ये हमारे बालों को नेचुरली क्लीन भी करेगी। मैं आप लोगों को अपने बाल क्लीन करके दिखाऊंगी भी। अभी आप देख सकते हैं मेरे बालों में कितना सारा ऑयल है। इसे लगाने से मेरे बाल बहुत अच्छे से क्लीन हो जाएंगे। तो आपको क्या करना है, इसको अच्छे से पूरे स्कैल्प में, पूरे बालों की लेंथ में लगाना है। बहुत ज़्यादा मात्रा में नहीं लगाना है, बस एक लेयर लगाइए ताकि अच्छे से आपके स्कैल्प में और बालों में लग जाए। बहुत ज़्यादा नहीं, ऐसा ना हो कि पूरा एकदम थोप के बैठे हुए हैं, बस थोड़ा सा लगाना है। और इसको तब तक लगा के रखिए जब तक ये ड्राई नहीं हो जाए। बहुत जल्दी ये ड्राई हो जाएगा, अगर नहीं होता है तो कम से कम 2-3 घंटे आपको रखना है इसको अपने बालों में, ठीक है। उसके बाद सिर्फ नॉर्मल वाटर से आपको हेयर वॉश कर लेना है। हेयर वॉश करने के बाद आप देखेंगे कि आपके बाल बहुत अच्छे से क्लीन हो गए हैं। मैं आप लोगों को अपने बाल दिखाऊंगी भी। अभी आप देख सकते हैं मेरे बाल बहुत अच्छे से क्लीन हो गए हैं। मैंने अपने बालों में कॉम्ब नहीं की है, इसलिए बाल थोड़े से उलझे लग रहे हैं और मेरे बाल हाई पोरोसिटी के हैं, तो मेरे बाल मैक्सिमम टाइम ऐसे ही दिखते हैं। तो मेरे बाल बहुत रफ और ड्राई नहीं है, मेरे बालों की जो पोरोसिटी है वही हाई है।
अगर आपने इस सीरीज़ का Part 2 और पार्ट 3 मिस कर दिया है तो मैं आपको यहाँ पे लिंक दे दूंगी, यहाँ पे क्लिक करके आप इस वीडियो को देख लीजिएगा। मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो अच्छी लगी होगी आपको। मेरी वीडियो अगर आपको यूजफुल लगती है ना तो प्लीज़ यार लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। लाइक करने में कुछ भी नहीं जाता, बस एक क्लिक करना होता है। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।